नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Dharma Sanmarg. जीवन में जब बहुत ज़्यादा परेशानी आती है तब हम तरह तरह के उपाय करते हैं और इस बार तो बहुत बड़ा मौका है क्योंकि 2020 तो जैसा गुजरा वो छोड़ ही दे, उसको याद करने से तकलीफ ही होगा। लेकिन अब आगे अच्छा हो, इसके लिए धनतेरस से लेकर दीपावली तक विशेष प्रयोग किए जाते हैं। क्योंकि धनतेरस के दिन धन्वंतरी जी अमृत का कलश लेकर समुद्र मंथन से प्रकट हुए थे और दीपावली के दिन माँ लक्ष्मी प्रकट हुई थी। अब इस दिन धनिया जो माँ लक्ष्मी को बहुत ही प्रिय है, अगर इसका छोटा सा उपाय करें तो कर्जों की समस्या से भी मुक्ति मिलती है, धन की परेशानी नहीं होती, दैव योग से सही समय पर आपको आ, सब कुछ मिल जाता है, किसी चीज़ की कमी अनुभव नहीं होती। और अगर आपके नौकरी व्यवसाय में परेशानी है तो भी धनिया का प्रयोग से इस धनतेरस से दीपावली तक आप उपाय कर लें तो वो दूर हो जाएगा। तो धनिया के प्रयोग से कैसे आप अपने भाग्य को बदलेंगे, कैसे आर्थिक स्थिति ठीक करेंगे, आज हम आपके साथ यही साझा करेंगे। तो विस्तार से जानेंगे क्या होगा। देखिए, धनिया आप खाएं या ना खाएं, लेकिन आप अपने घर के किचन में ज़रूर रखिए, पूजा स्थान पर भी रख सकते हैं। कैसे रखेंगे? थोड़ा सा आप लेकर किसी भी डब्बे वगैरह में भी रख सकते हैं, आप किसी लाल कपड़े में बांध के रख सकते हैं, आप किचन में स्टोर करके रख सकते हैं। अभी क्या हो गया ना, लोग पाउडर मसाला खाते हैं तो धनिया का उपयोग है ही नहीं, लोग भूल जाते हैं। तो इसको आप एक बात जान के रखें कि आप कुछ ऐसी वस्तुएं हैं जो ज़रूर घर में होना चाहिए, जैसे कि धनिया तो है ही, इसके साथ ही काली मिर्च आप खाएं या ना खाएं पर रखिए ज़रूर। तो हम बात कर रहे हैं धनिया की। आपके जीवन की समस्त परेशानियों से कैसे छुटकारा दिलाएगा एक छोटा सा उपाय। तो धनिया का उपाय करके आप बहुत सारी परेशानी से मुक्ति मिलेंगे। तो चलिए सबसे पहले जानते हैं आपके कर्जों से की समस्या से आपको कैसे मुक्ति मिलेगा इस धनिया के प्रयोग से। देखिए, धनिया आप इस बार धनतेरस शुक्रवार को है, शनिवार के दिन दीपावली है, तो दोनों ही दिन ये उपाय कर सकते हैं। सबसे पहले तो धनतेरस के दिन एक प्रयोग करें रात में, याद रखिए क्या करेंगे, एक मिट्टी का बर्तन लें। अब अगर मिट्टी का बर्तन नहीं है तो आपके पास दीपक होगा मिट्टी का, आप उसको ले लें, उसमें थोड़ा सा धनिया रखिए, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा लीजिए। अब एक सिक्का, एक रुपये का कॉइन ले लें, उसमें रखिए धनिया के ऊपर और फिर उसमें जल डाल दें।
अब इसको अपने घर के उत्तर पूरब दिशा में आप रख दीजिए और इस धनिया जो आपने पानी डाल के रखा है, अगर आपको लगे कि पानी कम हो गया है तो डालते रहिएगा। और दीपावली के दिन क्या करेंगे, सुबह इसको आप अपने घर के आंगन में या गमले में बो दीजिए। मिट्टी, वैसे भी घर में मिट्टी होना चाहिए, नौ के नौ ग्रह कंट्रोल में रहते हैं, तो ऐसे में आप थोड़ा सा उसको मिट्टी में डाल दें। ये धनिया जब देखिएगा बाद में इससे पेड़ निकल आएगा। तो ये जो सिक्का है इसमें आप सिक्के को निकाल कर लाल कपड़े में बांध कर अपने धन के स्थान पे रख लें और इस पैसे को खर्च मत कीजिएगा। अगले साल जब फिर से उपाय कीजिएगा किसी भी तरह का, कोई भी पूजा पाठ में इसको फिर से उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि ये सिक्का सिद्ध हो चुका होता है, ये धन प्राप्ति का सिक्का है। तो ऐसा करने से क्या होता है, धन आने के मार्ग खुलते हैं और साथ ही आप जो कर्जों की समस्या से परेशान हैं उससे भी आपको छुटकारा मिल जाता है। तो ये उपाय तो आपको हर हाल में करना है। दूसरी बात, ये जो धनिया का ये प्रयोग है आपको धनतेरस की रात में करना है। अगर मान लेते हैं बाई चांस आपने नहीं कर पाया तो कोई बात नहीं, आप दीपावली की रात भी ये प्रयोग कर सकते हैं। अब थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अब कभी-कभी क्या होता है, कुछ कीमती वस्तु खो जाता है, घर में कोई कीमती वस्तु खो गया, आप बहुत परेशान है, नहीं मिल रहा, तब वैसे तो इसके बहुत सारे टोटके होते हैं, तब लेकिन एक काम करें, क्योंकि इस बार शनिवार के दिन हनुमान जी का जन्मदिन भी है और इस दिन दीपावली भी दी है, है तो इस दिन एक प्रयोग करें। आप एक लाल रंग का छोटा सा कपड़ा लें, उसमें थोड़ा सा धनिया बांध कर हनुमान जी के चरणों में रख दें और हनुमान जी से प्रार्थना करें, आपकी कीमती वस्तु आपको मिल जाएगी। तो बहुत सिंपल उपाय है, लेकिन इसके फायदे बहुत हैं। कई बार क्या होता है, पैसे नहीं टिकते हैं, तब ऐसे में धनतेरस के दिन और इसके साथ ही दीपावली के दिन, दीपावली के दिन जब आप माँ लक्ष्मी की पूजा कीजिएगा कुबेर जी महाराज और धन्वंतरी जी के साथ, तब थोड़ा सा धनिया माँ को अर्पित कीजिएगा और ये धनिया उठाकर उसमें से थोड़ा सा आप इस धनिया को अपने धन के स्थान पर लाल कपड़े में बांध के रख दें, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा। ऐसा करने से भी ऐसा माना जाता है कि धन टिकने लगता है। कई बार क्या होता है, आप आपके जीवन में जैसे अभी शनि की साढ़े साती ढैया चल रही है, मिथुन राशि और तुला राशि पर ढैया है और साढ़े साती चल रही है मकर, कुंभ और धनु राशि पर, अब ये लोग ज़्यादा परेशान हैं। आपकी कुंडली में शनिदेव के कारण कैसी भी पीड़ाएं हो, एक छोटा सा उपाय करना चाहिए। क्या करेंगे, इस दीपावली जिस दिन हनुमान जी का जयंती है, शनिवार का दिन है ना, तो शनिवार के दिन एक छोटा सा प्रयोग कीजिए। आप थोड़ा सा धनिया एक लोटा जल लेकर चले जाइएगा पीपल वृक्ष के नीचे।
अब वहाँ पे धनिया जड़ में अर्पित कर दें और एक लोटा जल अर्पित कर दें। इससे माना जाता है कि शनिदेव संबंधी दोषों से मुक्ति मिलेगी, क्योंकि इस दिन हनुमान जी का जन्मदिन भी है, तो शनिदेव वैसे भी प्रसन्न रहेंगे और आपके जीवन में जो परेशानी है वो दूर हो जाएगा और जीवन में जो भी आपकी धन के संबंधी कोई इशू है तो वो भी ठीक हो जाता है। वैसे तो ये भी माना जाता है कि अगर आपका वैवाहिक जीवन में परेशानी हो तो धनिए की पंजीरी बनाकर अगर जब आप माँ लक्ष्मी और श्री हरि की आराधना करेंगे दीपावली की रात, तब आप श्री हरि को अगर धनिए की पंजीरी बनाकर अर्पित करते हैं तो वैवाहिक जीवन सुखी होता है और घर में सुख शांति संपन्नता बनी रहती है। और भगवान से प्रार्थना भी कीजिए, क्योंकि भगवान सब कुछ बेहतर करते हैं। कई बार क्या होता है, घर में किसी का स्वास्थ्य बहुत गड़बड़ है, छोटे बच्चे हैं, नज़र लग गए हैं, घर में बहुत तरह की टेंशन होती है, तब धनतेरस के दिन या फिर आप दीपावली के दिन एक छोटा सा प्रयोग कीजिएगा। आप अपने हाथ में थोड़ा सा धनिया ले लें, सूखा हुआ धनिया याद रखिए। इसके बाद साबुत धनिया होना चाहिए। आप सबके घर में जितने सदस्य हैं सबके सर से सात बार उतार लें और ले जाकर किसी चौराहे पर फेंक दें। ऐसा करने से धन लाभ के योग बनते हैं और किसी तरह की कोई बाधा है अगर भाग्य में तो वो दूर हो जाती है। कभी-कभी क्या होता है, कर्जे बहुत हो जाते हैं, आप फंस गए हैं कर्जे में, अब कर्ज चुका नहीं पा रहे, पैसा नहीं आ रहा, भाग्य का साथ नहीं मिल रहा, तब क्या करेंगे? तब रात को सोते समय एक काम करें, सूखा धनिया अपने सिरहाने रख लीजिए, रखकर सोइए और सुबह उस धनिए को किसी बहते हुए जल में प्रवाहित कर दें। ऐसा करने से आप देखिएगा धन का लाभ भी होगा और जल्द ही आप कर्जों से मुक्ति पा लेंगे। अगर कहीं पर बहता हुआ जल ना मिले तब ऐसे में पीपल के नीचे रख दें या फिर किसी पास के मंदिर में जाकर रखा है। कभी-कभी क्या होता है, आपके जीवन में धन की बहुत परेशानी हो जाती है, बीमारियों पर खर्चे हो रहे हैं, जहाँ से धन आता है, आपने एक रुपया कमाया तो यहाँ से डेढ़ रुपया खर्च हो रहे हैं, सवा रुपये खर्च हो रहे हैं। अब आप परेशान हो जाते हैं कि कैसे मैनेज करें, आपकी सेविंग खत्म होने लगती है। तब ऐसा मान्यता है कि दीपावली के दिन धनिया का पत्ता ज़्यादा नहीं खिलाना है आपको, क्योंकि बहुत महंगा है अभी। हम नहीं कहेंगे कि आप एक किलो दो किलो खिलाइए, नहीं, एक दो पत्ता भी अगर संभव हो तो गाय को खिला दें। ऐसा करने से माना जाता है कि खर्चों में कमी आती है और जहाँ मन तहाँ जो पैसे आपके बर्बाद हो रहे हैं वो समाप्त हो जाते हैं। अगर आपको लगे कि घर में सुख शांति खो गई, बेवजह घर में भारीपन लगता है, झगड़े लड़ाई ज़्यादा होते हैं, तब एक काम करें, धनतेरस वाले दिन थोड़ा सा सूखा हुआ धनिया आप अपने घर के पूरब दिशा में किसी कटोरी में, किसी डब्बे में भर के या किसी लाल कपड़े में बांध के आप रख दीजिए, उसको छुइएगा मत। एक साल तक रहने दें, अगले साल इसको मिट्टी में दबा दीजिएगा, आप देखिएगा आपके घर में सुख शांति रहता है।
तो ये प्रयोग तो बहुत सिंपल है, ज़रूर कीजिए। अब सबसे अंत में एक और बात, कई बार क्या होता है, आपका पैसा कोई ले लेता है लेकिन देने का नाम नहीं लेता है। कॉल करते रहिए, वो उठाएगा नहीं, लाख बहाने बनाएगा। अब पैसे कोई लौटाए नहीं तब क्या करेंगे? तब इस धनतेरस के दिन सुबह से लेकर रात तक में जब भी आपको मौका मिले एक काम कीजिएगा, एक सफ़ेद कागज़ लें, मैथ वाला कागज़, ठीक है, रूलिंग नहीं लेना है। अब इसमें थोड़ा सा धनिया रखें और जो व्यक्ति आपका पैसा लिया है उसका नाम काजल से या काला कलम से लिख दें, काला पेन से। अब इसको आप जला दीजिए, कागज़ को, धनिया भी जैसे जल जाए। और ये काम आप छत पर, बालकनी में कहीं भी कीजिए, बस ध्यान रखिएगा कोई टोके नहीं, देखे नहीं, आप चुपचाप कर लेना है आपको, क्योंकि ये टोटका है। तो सिंपल सा उपाय है, कीजिए। जीवन में चमत्कार तो होते रहते हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद।